नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस वीडियो में। दोस्तों, ये जो औषधि पेड़ आप देख रहे हैं ना, इसको आपने अक्सर ही मंदिरों में, पार्कों में या फिर सड़कों के किनारे पर लगा हुआ देखा होगा। इतना ही नहीं, इस औषधि पेड़ को आप अपने घरों के आंगन में ज़रूर लगाते होंगे। इस पौधे के कितने फ़ायदे हैं और इसको कैसे यूज करना है, वो पूरा प्रोसेस अपने इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, पहचान लीजिए, देख लीजिए इस औषधि पेड़ को। इसको तोड़ेंगे ना तो इसमें से दूध निकलता है। यह दूध बहुत ही उपयोगी है। साथ ही साथ इस औषधि पेड़ के पत्ते, फूल, फल, टहनी और छाल तथा जड़ों का भी औषधि कर्म में प्रयोग किया जाता है। कैसे इसका प्रयोग करेंगे वो सब प्रोसेस इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को स्किप ना करके शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ अगर जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। वीडियो को लाइक करने से होता क्या है, मेरा मोटिवेशन अप होता है और नई नई जानकारी आप तक पहुंचाता रहता हूं। चलिए दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ना, यह औषधि पेड़ किसी संजीवनी बूटी से कम नहीं है। अगर कहीं मिल जाए तो छोड़ना मत, क्योंकि यह घाव, फोड़े, फुंसी, दाद, खाज, खुजली में रामबाण काम करता है। इसके साथ ही साथ बालों के झड़ने की समस्या को दूर करेगा। चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। सांप, बिच्छू के जहर को ख़त्म कर देता है। साथ ही साथ हृदय का दर्द और हृदय की समस्याओं में अति लाभकारी है यह संजीवनी बूटी कनेर। अब चलिए हम कनेर के फ़ायदों को विस्तार से जान लेते हैं। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये है पीला कनेर। इसके फूल ऐसे ही बड़ी मात्रा में ज़मीन पर गिर जाते हैं, आप वहाँ से भी उठा करके ला सकते हैं। तो अगर आपको बुखार की समस्या है तो बुखार की समस्या को ये जड़ से ख़त्म करेगा। देखिए दोस्तों, इसके जो फल होते हैं ना, वो फल बहुत ज़्यादा जहरीले होते हैं, इसलिए फलों का प्रयोग नहीं करना है। बाकी इसकी छाल, जड़, पत्ती, फूलों का उचित मात्रा में प्रयोग किया जा सकता है। तो अगर आपको बुखार की समस्या है और बुखार आपको ज़्यादा आ रहा है, किसी भी औषधि से बुखार ना जाता हो, तब ऐसे में आप कनेर के कुछ पत्ते और कनेर के आप थोड़ी सी छाल ले लें, ज़्यादा नहीं, आधे से एक ग्राम छाल और पत्तों को लेकर के साथ में पाँच से दस ग्राम गिलोय को लेकर के आप काढ़ा बना लीजिए। इस काढ़े का अगर आप सिर्फ दिन में एक ही बार सुबह सुबह सेवन कर देते हैं ना, तो इससे बुखार हमेशा हमेशा के लिए छूमंतर हो जाता है। दोस्तों, ये कब्जे की समस्या में भी अति लाभकारी सिद्ध हुआ है। ये जो इसके फल देख रहे हैं ना, फल बहुत ही जहरीले होते हैं, फलों का प्रयोग नहीं करना है। कब्ज आजकल के समय में ज़्यादातर ज़्यादा लोग कब्ज से परेशान रहते हैं। इस परेशानी को दूर करने के लिए आप पीले कनेर काम में ले सकते हैं। इसके साथ आप इनके पत्तों और छालों को लेकर के आप काढ़ा बना करके अगर प्रयोग करते हैं तो ये कब्जे की समस्या हमेशा हमेशा के लिए दूर कर देता है। और इसके फलों का भी प्रयोग बता देता हूँ मैं। ये जो फल देख रहे हैं ना, इन फलों का प्रयोग है पुरुषों के निजी अंग को टाइट और ताकतवर बनाने के लिए। कैसे प्रयोग करेंगे वो भी सुन लीजिए। आप 50 ग्राम कनेर के इन फलों को तोड़ करके इकट्ठा कर लें। तोड़ते समय आँखों को इसके दूध से ज़रूर बचा लीजिएगा, क्योंकि ऐसा ना करेंगे ना तो अगर बूंद चली जाएगी तो आँख फूट भी सकती है, रोशनी भी जा सकती है। इसलिए आप इसके पत्ते, फूल और इनके फलों को तीनों को तोड़ लीजिए। तोड़ करके आप कम से कम 100 ग्राम की मात्रा में इसको लेकर के घर आ जाइए और घर को आने के बाद आप इसको कूट करके थोड़ा चटनी की भांति बना लीजिए। फिर इसमें आप 25 से 30 ग्राम तक सरसों का तेल डाल करके आग पर चढ़ा के रख दीजिए और इसको पकाइए। जब यह पक कर के तेल तेल बचे और ये औषधियाँ पक जाए तब आपको उतार करके छान करके शीशे में भर लेना है। अब अपने निजी अंग के अगले हिस्से को छोड़ करके मालिश करते हैं तो ताकत, तनाव, स्टेमिना की वृद्धि होगी, सभी प्रकार की कमजोरी दूर हो जाती है। दोस्तों, ये फूल, फल और पत्तियाँ इसकी अगर आप प्रयोग करेंगे ना तो ये आपके त्वचा संबंधी विकार को दूर कर देता है। जैसे कि अगर आपके शरीर में मस्से निकल आए हैं या दाग धब्बे हो गए हैं या फिर चेहरे पर कील मुहासे परेशान करते हैं, तब आपको करना क्या है, आप इसके पत्ते, फूल और फल, फल आप कच्ची मात्रा में लें। कच्चा फल लेकर के उसके अंदर का जो बीज होता है ना, गुठली होती है, उसको निकाल के फेंक दें और ऊपर का जो छिक्कल होता है फल का, उसको प्रयोग करें।
कनेर के पत्ते, फूल और फल का छिक्कल, इन तीनों को पीसिए, साथ में हल्की मात्रा में हल्दी मिला करके एक पेस्ट सा लेप सा बना लीजिए। शाम को सोते समय इसका आँखों को बचा करके पूरे चेहरे पर लेपन कर दें तो देखेंगे दोस्तों, सुबह जैसे ही होगा आप इसको हल्के गुनगुने जल से धो करके देख लेंगे, चेहरा एकदम साफ, बेदाग, सुंदर बन जाएगा। जिनके चेहरे में डार्क सर्कल हैं, रिंकल्स, पिंपल्स, झाइयाँ हैं, जिनका चेहरा दाग धब्बों से भरा में भरा रहता है, कील मुहासे जिनको ज़्यादा परेशान करते हैं, ऐसा करने से सब खत्म हो जाएंगे। साथ ही साथ अगर आप इस औषधि को, जैसे कि नीम, कनेर, इन दोनों औषधियों को बराबर मात्रा में लेकर के सरसों के तेल में डाल करके तेल में पका करके तेल बना लेते हैं और इस तेल को अगर आप अपने शरीर पर नहाने के बाद पूरे शरीर पर लगाते हैं तो इससे शरीर की एलर्जी खत्म हो जाती है। जिनको अचानक ही छोटे-छोटे जो चेचक की तरह या फिर शीत पित्त की तरह निकल आता है या फिर एलर्जी हो जाती है, किसी किसी को दाद खाज खुजली परेशान करता है ना, वो भी बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तो ऐसा आप घर पर कर सकते हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, ये जो कनेर आप देख रहे हैं ना, इस कनेर का प्रयोग आप अपने झड़ते हुए बालों को रोकने के लिए कर सकते हैं। हालांकि फ़ायदा होता है लेकिन थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है। तो झड़ते हुए बालों को रोकने के लिए और सफ़ेद बालों को प्राकृतिक रूप से काला करने के लिए आप इसका कैसे प्रयोग करेंगे वो ध्यान से सुनिएगा। आप कनेर के फूल पत्तों को पीस करके 100 से 150 ग्राम इसका रस निकाल लीजिए। रस कैसे निकालेंगे? पत्ते और फूलों को पीस लीजिए, पीस करके कपड़े से छानिए। पीसते समय पानी नहीं मिलाना है और छानने के बाद जो कटोरी में नीचे रस मिलता है वही इसका स्वरस होता है। तो कनेर के फूल और पत्तों का रस 100 से 150 ग्राम, आंवला की गुठली निकाल कर जो आंवला का छिक्कल ऊपर का होता है उसको पीस करके उसका रस ले 100 से 150 ग्राम। और इसके बाद काला भृंगराज, काला भृंगराज जो जल जली भृंगराज इसको कहते हैं, इसको घमरा भी बोला जाता है, उसको लेना है, उसके रस को लेना है आपको 20 ग्राम। इनको लेकर के आप सरसों के तेल में, यानी कि 100 से 150 ग्राम सरसों के तेल में डाल करके पका लीजिए। जब तक पकाना है जब तक ये सभी औषधियों का रस जल करके तेल में ना मिल जाए और तेल ही तेल बचने पर इसको उतार करके रख लेना है। नहाने के एक डेढ़ घंटा पहले अपने बालों पर लगाते हैं और धूप में बैठते हैं तो लगाने से सफ़ेद बाल काले हो जाते हैं। इसके साथ ही साथ जिनके बालों में गंज हो गई है तो गंजापन में भी लंबे समय तक अगर इस औषधि को लगाते रहते हैं तो वहाँ पर भी बाल आना शुरू होने लगता है। और जिनके बाल झड़ रहे हैं तो झड़ते हुए बालों को भी जड़ से ख़त्म करने का प्राकृतिक गुण रखता है ये औषधि नुस्खा, जिसमें आंवला, कनेर के पत्ते और फूल तथा भृंगराज है। दोस्तों, कैसी लगी जानकारी? बहुत ही बेस्ट, बहुत ही गुणकारी जानकारी है, तो अभी कहीं मत जाइएगा। इसका एक और प्रयोग है, <clears throat> जैसे कि अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो ये आपके दर्द और सूजन संबंधी समस्याओं को दूर कर देता है। जैसे कि पीरियड के समय अधिकतर जो यूटेरस होता है उसमें सूजन भी आ सकती है, दर्द भी हो सकता है। ऐसे में ये जो देख रहे हैं ना, इनके अंदर का जो गुठली होती है उसको निकाल के फेंक देना, इसके ऊपर का बक्कल को चटनी से भी महीन पीस करके एक पेस्ट, एक लेप सा बना लेना। यूटेरस के नाभि के नीचे आसपास अगर इसका लेपन करते हैं तो लेपन करने से दर्द और सूजन दूर होती है। ऐसा हल्का गुनगुना लेपन करें। और जिनके घुटनों में दर्द होता है, किसी किसी के जोड़ों में दर्द होता है, शरीर के कहीं में अगर दर्द होता है तो दर्द में आप इसको पीस करके पेस्ट लेप बना करके हल्का गुनगुना लगाते हैं तो दर्द और सूजन खत्म कर देता है। दोस्तों, इसके बहुत से फायदे, ढेरों फायदे हैं। यह कनेर आपके लिए संजीवनी से कम नहीं है। तभी तो मैंने कहा है कि संजीवनी बूटी से बढ़कर है यह कनेर। अगर कहीं मिल जाए तो छोड़ना मत, महंगी से महंगी दवाई फेल है इसके आगे। दोस्तों, बस ये आपको परखने की ज़रूरत है, आपको इसको पहचानने की ज़रूरत है और आपको इसको, इसके गुणों को जान करके उचित मात्रा में इसका प्रयोग करने की ज़रूरत है। तो जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। मिलेगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।